अब नमस्कार असलावनेकूम नाजरीन पलबन नियूस के नियूस रूम में आप सब का खेर मगदम है और मैं हूँ आपके साथ नदिम अक्रम अभी महाराश्री के पालगर में दोस्तादू की बेरहमी से हत्या करती गए थी अभी वो इंसिडेंट थमा भी नहीं था कि उत्तरपरदेश की बुलंचेहर से एक और दराने वारी तस्वीर हम लोगों के सामने आई है आखिरकार बुलंचेहर का ये क्या है पूरा मामडा एक बार उस पर भी नज़र डाल लिजिए महराष्ट के पालगर में दो साधू की मौब लिंचिंग के बाद अब उत्तरपरदेश में साधू की हत्या की वारदाच सामने आई है बुलंचेहर के अनुप शहर कोतवाली में दो साधू की हत्या कर दी गई है मंदिर परिसर में सो रहे दो साधूों पर धारदार हत्यार से वार किया गया है भीर ने आरोपी को पकड़ कर पुलिस को सौप दिया है जहनकारी के अनुसार अनुप शहर कोटवाली के पगोना गाउं में एक शिव मंदिर है मंदिर में रहने वाले 55 वर्षिये साधू जगनात दास और 35 वर्षिये साधू सेवा दास की सोमवार रात हत्या कर दी गई मंगलवार सुभे जब ग्रामिन मंदिर पहुँचे तो साधू के लत्पशब देखकर भड़क गए देखते ही देखते मंदिर में सैकडों लोगों की भीड एकठा हो गई इस बीच ग्रामिनों ने एक शक्ष पर शक्ष जताया इसके बाद इसकी जबरदस्त पिटाई की गई घटना की सूचना पाकर मौके पर पुलिस फोर्स पहुँच गई और आरोपी शक्ष को अपनी कस्टडी में ले लिया इसके साथ ही शवकू पोस्टमार्टम के लिए भेजा जा रहा है पुलिस का कहना है कि मामले की जाच की जा रही है शहर के संतोष कुमार सिंग ने कहा कि प्रारंबिक जाच में पाया गया है कि कुछ दिन पहले आरोपी ने साथों के सामान को छीन लिया था जिसके बाद साथों ने उसे डाटा था इससे नराज होकर आरो मामले की जाच की जा रही है इससे पहले महराश्च्र के पालगर में 16-17 अप्रेल की दर्मियान रात दो सादूओं और उनके ड्राइवर की पीट कर हत्या कर दी गई थी ग्रामिडों ने चोर के शक में टीनों की पिटाई की थी इस दौरान पुलिस कर्मी मुगदर्शक बने थे इस मामले में 100 से अधिक लोग गिरफतार किये जा चुके हैं तो दोस्तों आपने देखा कि उतर प्रदेश की बुलन शहर में दो सादूओं की धारदार हत्यार से हत्या कर दी गई और बेरहमी से उन्हें मार दिया गया उतर प्रदेश में घटना घटी बुलन शहर की घटना इसको चुपाने पर मीडिया पूरी तरीके से लगा हुआ है क्योंकि वहाँ भाजपा की सरकार है और भाजपा की सरकार में जो भी कुकर्म हो रहे हैं उसे मीडिया बाहर आने देना नहीं चाहता जो खबर इस वक्त सामने आ रही है वो बाग कई डराने वाली है उत पंशेहर की तस्वीर डराने वाली है आकिरकार क्यूं हत्या की गई यह सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है और इस हत्या का जिम्मेदार कोई और नहीं यह मीडिया है जहाँ अक्सर पूछते हैं कि मीडिया समाज को क्या दे रहा है तो यह जो हत्या साधूँ की हुई है ये मीडिया की दिन है क्योंकि उसने इतना अग्रिसिव लोगों को बना दिया है कि अब लोगों में सेंच छीलता नहीं रह गई है, सेंच शक्ती नहीं रह गई है, अगर किसी ने कोई बात कह दी तो द्वेश की भावना ले करके उसको मारने काटने पर उतारू हो चुके है, मैं ऐसी ही तमाम खपरों से आपको रूबरू कराता रहूँगा, तब तक के लिए दीजे मुझे इजाज़त शुक्रिया,